हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपका ABCD sab kuch चैनल में। मेरा नाम है बशीर अहमद खान, आया हूँ फिर से एक Plumbing का hot water return video लेकर। दोस्तों इसमें hot water return line kya hai सिर्फ वही बताने वाला हूँ, दूसरा चीज़ कुछ मत देखिएगा, मतलब डाइवेटर क्या लगा है, कितना दूर लगा है, इस सब इन्फॉर्मेशन बाकी बाद में आएगा। जो आप लोगों को बाथरूम का लोकेशन दिखा रहा हूँ ये देख लीजिए, क्या उल्टा लगा है, क्या सीधा लगा है, क्या काम बाकी है, ये आप लोगों को बाद में ड्राइंग के साथ बताने वाला हूँ। लेकिन यहाँ मैं सिर्फ hot water return line बताने वाला हूँ। और अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और कम से कम जल्दी से जल्दी एक दो महीने में पाँच लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत सारा, आप लोग जितना सपोर्ट करेंगे उतना अच्छा अच्छा वीडियो आएगा। तो चलिए सिर्फ hot water return line kya hai वो मैं ईजीली चारों साइड से समझा के बुझाना वाला हूँ, नहीं तो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। जैसे कि यहाँ पर नॉर्मली मैं बता रहा हूँ सभी चीज़, ये फोर्टी फाइव लगा है और ये जो है मेरा ठंडा पानी का लाइन आने वाला है। ओके, मतलब ये जो है देख लीजिए मिडिल में जो लाइन है हमारा वो ठंडा पानी वाला लाइन है, राइट साइड से जो आया है। अब यहाँ पे कपलिंग लग के छूट गया है क्योंकि यहाँ पे काम कम्प्लीटली नहीं हुआ है, लेकिन हाँ hot water return line जो है वो कंप्लीट हो गया। अभी आपका चार पांच बाथरूम रहता है तो वहाँ कैसे सिस्टम से जाएगा वो भी मुझे बताना है और दिखाना भी है, तो समझिएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो ये जो है देख लीजिए स्पाउट है, जो एक जैसा नल होता है, डाइवेटर खोलने के बाद गर्म पानी ठंडा पानी दोनों आता है। और शावर है जो आप ऊपर से नहा सकते हो, सीलिंग शावर जिसे बोलते हैं। ओके, आप ये जो है आप देख रहे हो ये आपका क्या है, गर्म पानी का लाइन, मतलब जो ठंडा पानी गीजर में जाएगा वहाँ से सप्लाई होएगा और इसमें गर्म पानी आएगा। अब ये टी जो लगा है देख रहे हो आप, ये टी जो है यहाँ पे सेम ऐसा लगाना है, मतलब जिसे बाईपास लाइन बोलते हैं। ओके, यहाँ पे ऐसे ही लाइन ले जाना है और यहाँ पे आप लोग फोर्टी फाइव देकर अक्सर ज़्यादा काम करिए, क्योंकि जो hot water return line होता है वो फोर्टी फाइव रहेगा तो ज़्यादा आपका अच्छा काम करेगा और पानी सप्लाई अच्छा करेगा, जिसे बाईपास बोलते हैं। ओके, आप इसका लाइन आप देख लीजिए, hot water return line यहाँ पे नीचे है। ओके, आप इस सब में फोर्टी फाइव हमेशा, मतलब जिसे सर्कुलर बोलते हैं वो है। ओके, मतलब पानी जो सर्कुलर करता है वो सिस्टम से आपको फोर्टी फाइव देना पड़ता है, तो आपका hot water return line में सर्कुलर अच्छा करेगा। आप लाइन कैसे ले जाना है, जैसे कि गर्म पानी में जैसा गया है आप देख रहे हो, सेम उसी साइड से आप उठाइए। ओके, गर्म पानी में जिस जैसे गया है उसी साइड से आपको सेम उठाना है। और नीचे हमारा है जो hot water return line, आप आते हैं यहाँ पर भी देख लीजिए आप, गर्म का लाइन जो है वो टॉप में है ऊपर, ओके, और रिटर्न लाइन जो है वो नीचे है। अब कितने इंच का लाइन है इस सब मत देखिए, क्योंकि ये जो है दसवां मंजिल है और ये सेकंड फ्लोर में काम हो रहा है, तो प्रेशर ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। अब ये जो है हमारा रिटर्न लाइन है। ओके, जहाँ पे टी लगा है। अब ये बेसिन डाइवर्टर फिलहाल उल्टा है, क्लाइंट को चॉइस है, लेकिन क्लाइंट को बोला हूँ वो क्लाइंट अभी सोचे नहीं है, बोले ऐसे रहने दो बाद में देखता हूँ। ओके, अब ये जो है हमारा हॉट वाटर रिटर्न में जैसे कि यहाँ टी लगाया हूँ, फिर फोर्टी फाइव दिया हूँ, देख लीजिए सेम ऐसे ही देना है आपको टी लगा के। और ये जो है मेरा गर्म पानी जो डायरेक्टली प्रेशर मारेगा ऊपर से आया है। ओके, देख लीजिए ऊपर से मेरा गर्म पानी का लाइन आया है। ये सिस्टम आप लोग को ध्यान देना है। और hot water return line kya hai वो भी मैं आप लोगों को यहीं पे बता देता हूँ। Hot water return line ये है, मतलब आपका बेसिन डाइवेटर हो या डाइवेटर, जिधर भी आपका गर्म पानी आता है, गर्म पानी में आपका जो कुछ देर बाद हमेशा तो यूज नहीं होता है, तो वो पानी जो है क्या है बेसिन में आ जाता है गर्म पानी, तो कुछ पानी जो है ठंडा हो जाता है। अब वो ठंडा पानी आप कुछ देर निकलता है जब आप यूज करते हो। ओके, तो वो जो आप डाइवेटर आप जब भी खोलेंगे तो आपका ठंडा पानी इस साइड से निकल जाएगा और तुरंत ही आपका गर्म पानी आएगा। इसे बोलते हैं hot water return line. Okay, और इसका लाइन का सिस्टम पूरा रूम में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। मतलब आप जब भी डाइवर्टर खोलते हो या बेसिन, मतलब जिधर आपको गर्म पानी का सिस्टम है और चाहिए उधर, तो वहाँ पे आपको गर्म पानी के लिए इस्तेमाल नहीं करना, मतलब वेट करना नहीं पड़ेगा। जैसे कि यहाँ देख लीजिए, ये जो है ऊपर है, ये नीचे वाला मेरा hot water return line है। ओके, और ऊपर वाला जो है मेरा हॉट वाटर गीज़र का इनलेट लाइन है। ओके, जैसे कि यहाँ टी लगा है, पूरा रूम का मैं दिखाने वाला हूँ आगे तक जो गया है पूरा कैसे काम हुआ है, कैसे ले जाना है आप लोगों को, मतलब एक ही गीज़र लगेगा पूरा फ्लैट में आपका कैसे काम होएगा वो दिखाऊंगा। ओके, जैसे कि यहाँ देख लीजिए नीचे वाला लाइन वो बाईपास लाइन है, मतलब hot water return line bathroom से जो आया है। अब ये जो है नीचे हमारा रिटर्न लाइन ही है और ऊपर गर्म पानी का लाइन है। ओके, आप लोगों को यहाँ मैं इसलिए दिखा रहा हूँ इस सब काम क्योंकि आप जब भी पूरा फ्लैट में काम करते हो या बंगला में करते हो तो किस सिस्टम से करना है वो देखना है। जैसे कि ये मेरा जो लाइन आया है ये मेरा गर्म पानी का लाइन आया है और ये जो बाईपास लाइन है एक इंच का ऊपर वाला ऊपर वो बाईपास लाइन है। ओके, तो ये गर्म पानी का लाइन मैं दिखाता हूँ आगे, यहाँ से वहाँ तक गया, होल होके बाथरूम में गया। अब बाईपास लाइन भी वैसे आके बाथरूम में गया और नीचे का जो है वो एसी का है, उसे आप भूल जाइए। अब ये जो है आप देख लीजिए ऐसे घुमा है लाइन, बाईपास लाइन। ओके, अब यहाँ पे बाईपास ऊपर हो चुका है क्योंकि सिस्टम ऐसा है, वहाँ देखना पड़ेगा। बाथरूम आप फिटिंग करिएगा तो आपको समझ में आएगा कैसे कहाँ लेना है। तो ऊपर यहाँ हो गया, तो ऊपर से टी लगा है, देख लीजिए। टी लगने के बाद अब ये साइड जो है
रिटर्न लाइन आ गया, hot water return line जिसे बोलते हैं। यहाँ पर भी सेम कंडीशन है, देख लीजिए जैसे वो उस बाथरूम में मैं दिखाया था आपका hot water return line. Actually में बेसिन डाइवर्टर अगर सीधा लगता तो नीचे से आता, वो बेस्ट होता। ओके, यहाँ पर क्लाइंट को ऐसा क्यों चाहिए मुझे पसंद नहीं, क्योंकि क्लाइंट भी अलग-अलग तरीके के होते हैं। अब यहाँ पर भी सेम ऊपर से आया है और लेफ्ट साइड में आपका जो है मतलब वो दोनों पाइप के लेफ्ट साइड में हॉट वाटर आया है। अब ऊपर जो है बाईपास का लाइन घुमा है और आपका नीचे हॉट वाटर लाइन आया है। ओके, जैसे कि यहाँ देख लीजिए ऊपर से आया मेरा hot water return line left side में हो गया है यहाँ दोनों पाइप के इसमें, और नीचे से यहाँ पर डाइवेटर के साइड में ठीक टी लगा है और टी लगने के बाद जितना नज़दीक होएगा दीजिएगा, और डबल फोर्टी फाइव एल्बो ऐसे दिया हूँ। आप यहाँ पर आया हूँ जहाँ मैं दिखाया था, एक बाथरूम के लिए गया था। आप यहाँ पर भी सेम नीचे रिटर्न लाइन है और ऊपर हॉट वाटर गीज़र का लाइन है। ओके, तो यहाँ पर आप देख लीजिए, मैं जल्दी से ले जा रहा हूँ क्योंकि सेम वैसे ही जा रहा है पूरा फ्लैट में। आप ये फोर सीलिंग में आपका चिपक जाएगा, तो यहाँ पर कुछ दिखने वाला नहीं है। ओके, आप यहाँ पे आते हैं दो बाथरूम के लिए, बहुत सारा चीज़ है जो आप लोगों को बताने वाला हूँ। यहाँ पर जल्दी जल्दी दिखाएंगे। ओके, दो बाथरूम में गया है सिंपली, यहाँ पर एक बाथरूम, इस साइड एक बाथरूम है। ओके, अब एक बाथरूम में ये जो है होल होके ऐसा आया है हॉट वाटर रिटर्न लाइन और हॉट वाटर गीजर लाइन, जिधर आपका गीजर लगने वाला है
वहाँ पे आपका जाएगा सब। यहाँ पे कंसील जाम हो चुका है, लेकिन कंडीशन आपका काम सेम है, क्वालिटी जो आप लोगों को सिंपली यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, देख लीजिए। यहाँ पे तीन पाइप लेफ्ट साइड में आया है, एक एसी का आया है, बाकी स्टाइल। ओके, अब ये जो है ये दूसरा बाथरूम है, यहाँ पे टी लगाया हूँ, नीचे बाईपास लाइन है, ऊपर गर्म का लाइन है, पूरा बाथरूम में गया है। ओके, अब देख लीजिए यहाँ पर भी जाम हो चुका है और ऐसे आया है। अब यहाँ पे आके आपका बेसिन डाइवर्टर में आपका लग चुका है, जो hot water return line complete हो चुका है बताया हूँ। बाकी काम जो है थोड़ा बाकी है, ये बताया हूँ। ओके, सेम कंडीशन है। तो पूरा फ्लैट में, पूरा बिल्डिंग में, पूरा बाथरूम में, पूरा बंगलो में आप जिधर भी काम करते हो इस सिस्टम से आपको लाइन ले जाना है, जो इस वीडियो में मैं पूरा बता चुका हूँ। आप फिर वहीं पे आ चुका हूँ जहाँ फास्ट शुरू किया था। आप यहाँ आया हूँ, यहाँ आने के बाद यहाँ पे एक बेसिन हुआ है हॉट वाटर रिटर्न लाइन का। आप जिधर भी आपका हॉट वाटर होएगा, अगर रिटर्न लाइन चाहिए वहाँ पे तो आपको देना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर भी सेम वैसे ही है। आपको ये चीज़ कनेक्शन उल्टा नहीं करना है, हमेशा ध्यान में काम करना है, ये चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर भी ऐसे काम करना है, मतलब जैसे हुआ है वैसे ही काम किया हूँ। और ऐसे जाके यहाँ पे छूट गया है क्योंकि आगे चौकड़ी बनने वाला है। मैं आप लोगों को समझा देता हूँ, चौकड़ी होल हुआ है, चलिए दिखाता हूँ उस साइड।
देख लीजिए यहाँ पे जो है आपका होल हो गया है, लेकिन यहाँ पे लाइन नहीं हुआ है। तो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ थोड़ा सा, और बाकी वीडियो भी आएगा hot water return line connection कैसे करते हैं ताकि आपका ठंडा पानी कभी ना आए। ओके, जैसे कि यहाँ पर आप मैं तीन पॉइंट दे चुका हूँ, एक ठंडा पानी और एक गर्म पानी का जो है यहाँ पे काम बाकी है, इसकी वजह से काम रुका है। आने वाला वीडियो में आप लोगों को समझाऊंगा। ये गर्म पानी है और ये रिटर्न लाइन है आपका लेफ्ट साइड में। ओके, तो यहाँ पे आपको पॉइंट छोड़ के रखना है, सी बी बी सी का ब्रास एल्बो लगा दीजिए, नहीं तो फिर आपका रिटर्न लाइन में एल्बो रखना है क्योंकि वो ठंडा पानी में कनेक्शन होएगा। आने वाला वीडियो में बताऊंगा क्योंकि काफ़ी बड़ा वीडियो हो चुका है, लेकिन नहीं तो मैं ड्राइंग में ही बता सकता था यहाँ का सिस्टम। जब डायरेक्टली काम होएगा उसमें आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा। यहाँ हॉट वाटर रिटर्न लाइन मतलब कई सिस्टम से पाइपलाइन होता है वो आप लोगों को बता चुका हूँ, और आने वाली वीडियो में कनेक्शन कैसे होएगा वो भी दिखाऊंगा। और वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से जल्दी पाँच लाख कंप्लीट करिए, टारगेट है।
और बस और कुछ नहीं है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मतलब वीडियो कैसा है, काम का सिस्टम कैसा है। और फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।